आज शेर्स में कैसे इन्वेस्ट करते हैं इसके बारे में मैं बहुत बेसिक्स बताने जा रहा हूँ ध्यान से सुनियेगा कोई भी कर सकता है आखरी तक वीडियो को देखिएगा सबसे पहला कि आपको ये पता होना चाहिए कि शेर्स क्या होता है किसी भी कंपनी में जो पूंजी लगी रहती है उसका एक छोटा सा हिस्सा चाहे वो 10 रुपए का एक हो चाहे 100 रुपए का एक हो उस पूंजी में जो हिस्सा होता है उसको शेर्स बोलता है यह shares पहले paper form में हुआ करता था अगर आप किसी company में अपना हिस्सेदारी या capital लगाना चाहते थे तो पहले क्या होता था कि हम apply करते थे share application देते थे उसके बाद share allotment होता था और share allotment होने के बाद में हम लोग को share issue होता था तो हमारे पास उसके बाद shares आते थे वो share पहले paper format में होते थे उसके बाद में ये जो shares हैं वो digitize हो गए digitize का मतलब electronic format में conversion हो गए और इसके लिए उन लोगों ने एक wallet एक store criteria या store का concept बनाया है जिसको demat बोलते हैं demat का मतलब तो dematerialized format में shares को रखा जाता है जैसे bank में आपका खाता होता है उसी तरीके से dematerialized digital खाता आपका होता है जिसमें आप कोई भी shares खरीदते हैं तो वहाँ पर जाकर जमा हो जाता है जब आप बेचना चाहते हैं तो उसके थूप shares को वहाँ से निकाल कर बेचा जाता है तो ये demat format में shares को रखने का जो जगा रहता है उसको dematerialization बोलता है ये dematerialization होने के बाद में shares का trading और जादा आसान हो गया लोगों ने पैसे लगाए shares को dematerialized form में लिया और उसके बाद उसको invest किया तो ये वाला concept clear है कि हमको shares को dematerialized form में रखना होता है उसके लिए demat account open करने की जरूरत पढ़ती है तो सबसे पहला point मेरा था demat account open करने की जरूरत होती है दूसरा demat account open करने के लिए क्या-क्या information की जरूरत पढ़ती है demat account open करने के लिए सबसे पहले तो आपका bank account को ही होना चाहिए वो bank account का information के साथ में आपको अपना KYC इसका मतलब यह है कि आपका आधार card, pen card, photograph यह सारे information को देने की जरूवत पड़ती है उसके बाद हम लोग को dematerialize का जो भी online form होता है या physical form को या कर भरवाता है यह दोनों option आजकल available है online भी हो जाता है physical भी हो जाता है तो आप यह demat का form भरेंगे form भरने के बाद में demat account open हो जाता है अब मैं आपको बता दू कि demat account open करने के बाद में हमारा main जो काम रहता है वो किसी न किसी broker के थुरू हमको share का trading करने की जरुवत पड़ती है यह broker कौन होते है मैं आपको बता दू stock exchange के जो shareholder होते हैं वो ही broker होते है जैसे share खान जैसे आपका India Info Line तो यह सारे shareholder है stock exchange के और वो shareholder ही direct broker होते है stock exchange के साथ में directly खरीदने बेचने का अधिकार उस shareholder इसका मतलब वो जो हमारे share broker है उनका होता है उन broker से कई सारे लोग sub-brokership लेते हैं sub-broker का मतलब उनके बिहाफ में वो काम करते हैं ऐसा भी possible है तो आपको DMAT account उपन करने ही पड़ेगा और किसी ने किसी broker या sub-broker के साथ में registration करने की जरूवत है ताकि आप trading कर पाएं क्योंकि trading उनके थूँ ही आपका होना है तो मैंने आपको बताया कि सबसे पहले आपका DMAT account होना चाहिए DMAT account के लिए documentation क्या क्या लगने वाल है और उसके बाद आपको trading के लिए हम को brokers की जरूवत पढ़ती है वो broker अल्रेड़ी उस share के जो security market है वहाँ के shareholder होते हैं तो ये shareholder लोग के साथ में हम लोगों को खाता connect करना पड़ते हैं हमारा DMAT अकाउंट उसके बाद हम लोग investing और पैसे लगाना शुरू कर सकते हैं अकाउंट बाद हम लोगों के लिए